भारत के पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर हाल के दिनों में लेजेंड्स क्रिकेट लीग में एस श्रीसंत के साथ अपने विवाद को लेकर सुर्खिया बटोर रहे हैं। इसमें श्रीसंत ने आरोप लगाया था कि गंभीर ने उन्हें फिक्स कहा था। अब पूर्व भारतिय क्रिकेटर ने मैच के बाद इस मसले और IPL 2023 के दोरान विराट कोहली के साथ हुए विवाद पर खुल कर बात की है। गौतम गंभीर से एक पोड़कास्ट में नवीन उलहक और विराट के बीच हुई कंट्रोवसी पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि मैं अगर मेंटोर हूँ तो किसी के पास हक नहीं है कि मेरे खिलारी की तरफ चार्ज करे और इसको लेकर मेरी बिलकुल अलग सोच है। जब तक मैच चला मैंने कुछ भी नहीं कहा और मेरा कोई हक भी नहीं था कि ऐसा करूँ। लेकिन मैच के बाद भी अगर कोई मेरे खिलारी के साथ गहमा गहमी के साथ बहस करता है तो मेरे पास अधिकार है कि मैं अपने खिलारी का बचाव करूँ।